श्री राम चरन पूजन के तहट मर्याद पुरुशत्तम भगवान श्री राम जी का पावन रत अंतराश्ट्य कवी शंभू सिंग मनहर के नेत्वत में खजूरी श्री संत सिंगा जी बावा जन्मस्तली से प्रारम भोकर सेगावा पोचा देवी श्री लाल भई फुल भई माताजी मंदीर परिसर में रत का पूजन अर्चन कर स्वागत किया गया रत ओन खरगौन सनावात मुंदी से होते हुए दिनांक 21 अक्टूबर तक संत स्री सिंगा जी धाम खंडवा पहुचेगा इस अउसर पर यात्रा प्रमुख अंतरास्टिय कवी शंबू सीहम मनहर नहीं बताया कि ये यात्रा तीन प्रमुख उद्देशो वद्धर्म संभाव की भावनाओं को लेकर जीले और प्रदेश की सुख समर्दी खुशाली वद सत्भावना के लिए निकाली जा रही है यह 300 किलोमेटर की यात्रा है इस यात्रा के पूर्व अशोकवाठी का श्रीलंका से लेकर अयोध्या निर्मान धिन मंदीर तक हमने यात्रा करके अयोध्या जिन्मभुमी से भगवान राम की रज और श्रीलंका से पूजन अर्चन कर चरन लाए गए हैं उनकी ही यात्रा निकाली जा रही है सेगाव से संजेज जैस्वाल की रिपोर्ट तरी राम चरन पूजन यात्रा को लेकर क्या कहना चाहेंगे सब्सक्राइब यह भी यात्रा खजूरी से आरम होकर के 16 अक्टूबर को और 21 अक्टूबर को यह सिंगाजी महराज के निर्वान स्थर तक यह लगबग 300 किलोमेटर की यात्रा है और इस यात्रा का जो मूल है मूल के पीछे दो चीजन जुड़ी हुई है हमने दो महिने की एक यात्रा पहले किये है अंतराश्ची यात्रा थी धर्म यात्रा जिसमें अशोक वाटे का श्री लंका से लेकर के और आयोध्या में प्र जिससे निर्मित चरण है प्रभु राम के जो शास्टोक तरीके से त्यार किये गए है काम प्रभु के चरण में का क्या रेखाई थी उसको वह चरण लेकर के पहले हम अशोक वाटेका से लेके आयोध्या तक गए है और वह चरण अभी जो हमें प्राप्त हुए हैं उनको लेकर के अभी यात्रा वापस चल रही है आप जो चरण देख रहे हैं जो श्रीलंका में अशोक वाटेका में जिनके पूजन करके लाए गए हैं और आठ हजार किलोमेटर की यात्रा करके और रामेश्वरम से लेके आयुद्या तक की वह आठ प्रांतों की यात्रा थी और समा मं ठंब्र समाइत हो जाते हैं जो विवेकारन की दरश्टी रही है तो समग्र धरमों का एक सनातन सो रूप हमारा जो हो सकता है तो नैतिक रूप से परिएतसरस धरम नहीं भाई परइड़ासम नहीं अदिमय है erst जो तुलसी की चोपाई है वह समग्र धर्म हमारा उस्म तो पेला धर्म जागरन दूसरा राष्ट जागरन और तीसरा सबसे बड़ी बात है कि जो हिंदु समाज में सनातन समाज में जो जातियां हैं जातियों के लेकि जो वेमेनस से पैदा करने के प्रयास होते हैं उनके विरुद्ध ये समरस्ता की यात्रा है कोई बड़ा नहीं क प्रभुष्री राम के जितने भक्त हैं एकाकार रूप में हमारे साथ जोड़ करके उस यात्रा को करें जो प्रभुष्री राम ने संदेश दिया था कि वन में जाए बिना हम नग्रों को नहीं बचा सकते अगर अयोध्या बचानी है तो आयोध्या में रहे के नहीं बलकि कि हमको सुधूर जंगलों में जाना पड़ेगा क्योंकि जितने यह जो विशायली शक्तियां हैं जो तब भी थी रावन के समय में और आज भी है तब भी वो जंगलों में ही व्यविचार और तमाम पापाचार कर रहे थे आज भी कर रहे हैं मैं लिखता नहीं हूँ ऐसे बोलते हैं संभुजे शंभु सिंग मन्हर नाम से बोलते हैं कविता पढ़ने का मुख्यका अब देख रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबान बेल को बिना मुले